दोस्तों, Ipl 2024 का सोलहवां महामुकाबला Kkr और ऋषभ पंत की कप्तानी वाली दिल्ली कैपिटल्स की टीम के बीच में विशाखापट्टनम के वाइजैग के मैदान पर खेला गया। आपको बता दें कि इस मुकाबले में Kkr के कप्तान श्रेयस अय्यर ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया, जहां पर Kkr की टीम ने पहले बल्लेबाजी करते हुए पूरे 20 ओवर खेलकर अब दो सौ तिहत्तर रनों के लक्ष्य का पीछा करने उतरी दिल्ली कैपिटल्स की टीम 17.2 ओवर में ढेर हो गई और मात्र एक सौ छियासठ रन ही बना पाई। इसी के साथ में Kkr की टीम ने इस मुकाबले को 106 रनों के बड़े अंतर से अपने नाम कर लिया। दोस्तों 106 रनों के बड़े अंतर से Kkr की टीम को जीत मिलने के बाद Ipl 2024 के आज के Points Table में बहुत बड़ी खुशखबरी मिली है और Kkr की जीत के साथ में ही आज के Points Table में बहुत बड़े बदलाव हो गए हैं। वहीं पर दोस्तों दिल्ली कैपिटल्स की टीम को बुरी तरह से हार मिलने के बाद Ipl 2024 के आज के Points Table में बहुत ही बड़ा झटका लगा है और इसी के साथ में राजस्थान और चेन्नई सुपर किंग्स की टीमें हैरान और परेशान हो गई हैं। वहीं पर दोस्तों इस मुकाबले के खेले जाने के बाद आज के Points Table से दो टीमें पूरी तरह से बाहर हो चुकी हैं। तो दोस्तों आज की इस video में हम आपको बताने वाले हैं कि Kkr और दिल्ली कैपिटल्स के इस मुकाबले के खेले जाने के बाद Ipl 2024 के आज के Points Table में कौन-कौन से बड़े बदलाव हुए हैं और कौन-कौन सी टीमों को इस मुकाबले के खेले जाने के बाद खुशखबरी मिली है, वहीं पर कौन-कौन सी टीमों को तगड़ा झटका लगा है और कौन-कौन सी टीमें आज के Points Table से बाहर हो चुकी हैं और Ipl 2024 के आज के Points Table में कौन सी टीम कितने पायदान पर कितने अंकों और कितने नेट रन रेट के साथ में मौजूद है। दोस्तों पूरी जानकारी आज की इस video में हम आपको देने वाले हैं, इसलिए दोस्तों इस video को अंत तक जरूर देखिएगा। और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel को Subscribe नहीं किया है तो हमारे चैनल को Subscribe जरूर कीजिएगा। दोस्तों आपके एक Subscribe करने से हमें मोटिवेशन मिलता है और इसमें आपका कुछ भी नहीं जाता, इसलिए दोस्तों हमारे चैनल को Subscribe जरूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों आज की इस शानदार video की शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों Ipl 2024 के आज के Points Table में सबसे आखिरी पायदान यानी कि 10वें नंबर की टीम के बारे में बात करें तो 10वें नंबर पर यहां पर आईपीएल की 5 बार की चैंपियन और हार्दिक पांड्या की कप्तानी वाली मुंबई इंडियंस की टीम का नाम आता है। दोस्तों मुंबई इंडियंस की टीम का Ipl 2024 के Points Table में बहुत बुरा हाल है, क्योंकि मुंबई इंडियंस की टीम आज के Points Table में 10वें नंबर पर मौजूद है। मुंबई की टीम ने अभी तक Ipl 2024 में 3 मुकाबले खेले हैं और तीनों ही मुकाबलों में एमआई को बुरी तरह से हार का सामना करना पड़ा है। दोस्तों आपको बता दें कि अभी तक आज के Points Table में मुंबई इंडियंस का एक भी अंक नहीं है।
और अगर नेट रन रेट की बात करें तो माइनस वन पॉइंट चार दो तीन का काफ़ी घटिया नेट रन रेट है। दोस्तों, मुंबई इंडियंस के चांस प्लेऑफ में क्वालिफाई करने के लिए मात्र 60 परसेंट बचे हुए हैं। आपको बता दें कि मुंबई इंडियंस की टीम को प्लेऑफ में क्वालिफाई करने के लिए अपना नेट रन रेट तो सुधारना ही होगा और इसी के साथ में सात मुकाबले जीतने होंगे, तभी मुंबई इंडियंस की टीम प्लेऑफ में क्वालिफाई कर पाएगी। और दोस्तों, अगर आज के Points Table में यहाँ पर नौवें नंबर की टीम के बारे में बात करें तो नौवें नंबर पर यहाँ पर ऋषभ पंत की कप्तानी वाली दिल्ली कैपिटल्स की टीम मौजूद है। दिल्ली की टीम को Kkr के हाथों बुरी तरह से हार मिलने के बाद Ipl 2024 के आज के Points Table में बहुत ही बड़ा झटका लगा है। दोस्तों, इस मुकाबले के खेले जाने से पहले दिल्ली कैपिटल्स की टीम Points Table में सातवें नंबर पर मौजूद थी, लेकिन दोस्तों अब Kkr के हाथों दिल्ली को 106 रनों के बड़े अंतर से हार मिलने के बाद Ipl 2024 के आज के Points Table में तगड़ा झटका लगा है और दिल्ली की टीम आज के Points Table में नौवें नंबर पर आ गिरी है। और इतनी बुरी तरह से हार मिलने के बाद दिल्ली कैपिटल्स को अपने नेट रन रेट में भी काफी ज्यादा घाटा हुआ है। दिल्ली की टीम ने अभी तक Ipl 2024 में चार मुकाबले खेले हैं, जिनमें से मात्र एक मुकाबले में दिल्ली को जीत मिली है और तीन मैचों में हार का सामना करना पड़ा है। दोस्तों, अगर बात करें दिल्ली के नेट रन रेट की तो माइनस वन पॉइंट तीन चार सात का काफ़ी घटिया नेट रन रेट है। आपको बता दें कि दिल्ली के आज के Points Table में दो अंक हो चुके हैं। दिल्ली कैपिटल्स के प्लेऑफ में क्वालिफाई करने के लिए अब 60 परसेंट चांस बचे हुए हैं। दोस्तों, आपको बता दें कि दिल्ली को प्लेऑफ में क्वालिफाई करने के लिए सात मुकाबले जीतने होंगे और अपना नेट रन रेट काफ़ी ज़्यादा बेहतर करना होगा। और अगर आज के Points Table में आठवें नंबर की टीम की बात करें तो आठवें नंबर पर यहाँ पर आरसीबी यानी कि रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु की टीम का नाम आता है। बेंगलुरु की टीम ने अभी तक Ipl 2024 में चार मुकाबले खेले हैं, जिनमें से मात्र एक मुकाबले में आरसीबी को जीत मिली है और तीन मैचों में बुरी तरह से हार का सामना करना पड़ा है। इसी के साथ बेंगलुरु के आज के Points Table में दो अंक हो चुके हैं। और अगर बात करें नेट रन रेट की तो माइनस ज़ीरो पॉइंट आठ सात छः का काफ़ी घटिया नेट रन रेट है। अब यहाँ से आरसीबी की टीम को प्लेऑफ में क्वालिफाई करने के लिए छह मुकाबले जीतने होंगे और अपना नेट रन रेट तो सुधारना ही होगा। वहीं पर आज के Points Table में सातवें नंबर पर यहाँ पर शिखर धवन की कप्तानी वाली पंजाब किंग्स की टीम मौजूद है। दिल्ली कैपिटल्स को बुरी तरह से हार मिलने के बाद पंजाब किंग्स की टीम को आज के Points Table में बहुत बड़ी खुशखबरी मिली है। आपको बता दें कि पंजाब की टीम इस मुकाबले के खेले जाने से पहले Points Table में आठवें नंबर पर मौजूद थी, लेकिन अब दिल्ली कैपिटल्स की टीम नौवें नंबर पर पहुंच गई है और पंजाब की टीम यहां पर सातवें नंबर पर आ पहुंची है।
आपको बता दें कि शिखर धवन की कप्तानी वाली पंजाब की टीम ने अभी तक Ipl 2024 में तीन मुकाबले खेले हैं, जिनमें से मात्र एक मुकाबले में पंजाब को जीत मिली है और दो मैचों में हार का सामना करना पड़ा है। इसी के साथ पंजाब के आज के Points Table में दो अंक हो चुके हैं और माइनस ज़ीरो पॉइंट तीन तीन सात का काफ़ी घटिया नेट रन रेट है। अब यहाँ से शिखर धवन की कप्तानी वाली पंजाब की टीम को प्लेऑफ में क्वालिफाई करने के लिए छह मुकाबले जीतने होंगे और अपना नेट रन रेट काफ़ी ज़्यादा बेहतर करना होगा। और अगर आज के Points Table में छठवें नंबर की टीम की बात करें तो छठवें नंबर पर यहाँ पर पैट कमिंस की कप्तानी वाली सनराइजर्स हैदराबाद की टीम मौजूद है। हैदराबाद ने अभी तक Ipl 2024 में तीन मुकाबले खेले हैं, जिनमें से मात्र एक मुकाबले में हैदराबाद को जीत मिली है, वहीं पर दो मैचों में हार का सामना करना पड़ा है। इसी के साथ हैदराबाद के आज के Points Table में दो अंक हो चुके हैं। और अगर बात करें हैदराबाद के नेट रन रेट की तो प्लस ज़ीरो पॉइंट दो ज़ीरो चार का काफ़ी शानदार नेट रन रेट है। अब यहाँ से हैदराबाद की टीम को प्लेऑफ में क्वालिफाई करने के लिए छह मुकाबले जीतने होंगे और हैदराबाद की टीम छह मुकाबले जीतने के बाद अपने शानदार नेट रन रेट के साथ में सीधा प्लेऑफ में क्वालिफाई कर जाएगी। ऐसे में दोस्तों इस मुकाबले के खेले जाने के बाद अगर आज के Points Table में पांचवें नंबर की टीम की बात करें तो पांचवें नंबर पर यहां पर शुभमन गिल की कप्तानी वाली गुजरात टाइटंस की टीम मौजूद है। गुजरात ने अभी तक Ipl 2024 में तीन मुकाबले खेले हैं, जिनमें से दो मैचों में गुजरात को जीत मिली है और एक मैच में हार का सामना करना पड़ा है। इसी के साथ गुजरात टाइटंस के आज के Points Table में चार अंक हो चुके हैं। वहीं पर दोस्तों अगर बात करें नेट रन रेट की तो माइनस ज़ीरो पॉइंट सात तीन आठ का काफ़ी घटिया नेट रन रेट है। अब यहाँ से गुजरात की टीम को प्लेऑफ में क्वालिफाई करने के लिए पांच मुकाबले जीतने होंगे और अपना नेट रन रेट भी सुधारना होगा। और दोस्तों अगर आज के Points Table में चौथे नंबर की टीम की बात करें तो चौथे नंबर पर केएल राहुल की कप्तानी वाली लखनऊ सुपर जायंट्स की टीम मौजूद है। लखनऊ ने अभी तक Ipl 2024 में तीन मैच खेले हैं, जिनमें से दो मैचों में लखनऊ को जीत मिली है और एक मुकाबले में हार का सामना करना पड़ा है। दो मैचों में जीत मिलने के बाद लखनऊ सुपर जायंट्स के आज के Points Table में चार अंक हो चुके हैं। वहीं पर दोस्तों अगर बात करें नेट रन रेट की तो प्लस ज़ीरो पॉइंट चार आठ तीन का काफ़ी शानदार नेट रन रेट है। लखनऊ की टीम को यहां से प्लेऑफ में क्वालिफाई करने के लिए मात्र पांच मुकाबले जीतने होंगे। और अगर Ipl 2024 का सोलहवां मुकाबला खेले जाने के बाद यहां पर Points Table में तीसरे नंबर की टीम की बात करें तो आज के Points Table में तीसरे नंबर पर यहां पर आईपीएल की पांच बार की चैंपियन और ऋतुराज गायकवाड़ की कप्तानी वाली चेन्नई सुपर किंग्स की टीम मौजूद है।
चेन्नई ने Ipl 2024 में तीन मुकाबले खेले हैं, जिनमें से चेन्नई को दो मैचों में शानदार जीत मिली है और एक मुकाबले में हार का सामना करना पड़ा है। इसी के साथ सीएसके के आज के Points Table में चार अंक हो चुके हैं। और अगर बात करें नेट रन रेट की तो प्लस ज़ीरो पॉइंट नौ सात छः का काफ़ी शानदार नेट रन रेट है। सीएसके की टीम को भी लखनऊ सुपर जायंट्स की तरह ही प्लेऑफ में क्वालिफाई करने के लिए पांच मुकाबले जीतने होंगे। और दोस्तों, अगर Ipl 2024 के आज के Points Table में दूसरे नंबर की टीम की बात करें तो दूसरे नंबर पर यहां पर संजू सैमसन की कप्तानी वाली राजस्थान रॉयल्स की टीम मौजूद है। राजस्थान की टीम ने अभी तक Ipl 2024 में तीन मुकाबले खेले हैं और तीनों ही मुकाबलों में राजस्थान की टीम को शानदार तरीके से जीत मिली है। दोस्तों, आपको बता दें कि Ipl 2024 में राजस्थान की टीम को अभी तक हार का सामना नहीं करना पड़ा। आपको बता दें कि तीन मुकाबले जीतने के बाद राजस्थान के आज के Points Table में छह अंक हो चुके हैं। और अगर बात करें आरआर के नेट रन रेट की तो प्लस वन पॉइंट दो चार नौ का काफ़ी शानदार नेट रन रेट है। अब यहाँ से राजस्थान रॉयल्स की टीम को प्लेऑफ में क्वालिफाई करने के लिए मात्र चार मुकाबले जीतने होंगे और राजस्थान की टीम चार मुकाबले जीतने के साथ में अपने चौदह अंकों और शानदार नेट रन रेट के साथ में सीधा प्लेऑफ में क्वालिफाई कर जाएगी। वहीं पर दोस्तों, अगर आज के Points Table में सबसे टॉप की टीम की बात करें, यानी कि पहले नंबर की टीम के बारे में बात करें तो पहले नंबर पर यहाँ पर Kkr यानी कि कोलकाता नाइट राइडर्स की टीम मौजूद है। आपको बता दें कि दिल्ली कैपिटल्स को बुरी तरह से हराकर कोलकाता की टीम ने आज के Points Table में पहले नंबर पर जगह बना ली है। दोस्तों, कोलकाता की टीम ने अभी तक Ipl 2024 में तीन मुकाबले खेले हैं, जिनमें से तीनों ही मुकाबलों में Kkr को शानदार जीत मिली है। आपको बता दें कि Kkr की टीम को भी अभी तक Ipl 2024 में हार का सामना नहीं करना पड़ा। Kkr की टीम के तीन मुकाबले जीतने के बाद आज के Points Table में छह अंक हो चुके हैं। वहीं पर दोस्तों, अगर बात करें आज के नेट रन रेट की Kkr की तो दो पॉइंट पाँच एक आठ का काफ़ी शानदार नेट रन रेट है। अब यहां से Kkr की टीम को प्लेऑफ में क्वालिफाई करने के लिए मात्र और मात्र चार मुकाबले जीतने होंगे। Kkr की टीम चार मुकाबले जीतने के बाद सीधा प्लेऑफ में क्वालिफाई कर जाएगी। तो दोस्तों, ये रहा आज के Points Table का पूरा समीकरण। लेकिन दोस्तों, आपको क्या लगता है कि Ipl 2024 में प्लेऑफ की रेस में वो कौन सी चार टीमें होंगी जो सबसे पहले प्लेऑफ में क्वालिफाई करेंगी? आप हमें कमेंट करके अपनी कीमती राय जरूर दीजिएगा। फिलहाल इस video को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।